Happy birthday to you.
नमस्कार, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आप सबकी इस प्यार के लिए। और ये प्यार आप लोग यूं ही बनाए रखिएगा। आगामी 19 तारीख के विशेष आयोजन में आप लोग का हम स्वागत करेंगे। 19 नवंबर को विवाह बाधा शांति यज्ञ और विवाह सुख प्रदाता शांति यज्ञ, मतलब सुख प्रदाता शांति कहाँ होगा। इस समय अभी हम जो आपको बताने जा रहे हैं उन लोगों के लिए है खास तौर पर जो 19 सितंबर को पैदा हुए हैं। 19 सितंबर को पैदा हुए लोगों के जीवन की कई कहानियां हम बता देंगे। सूर्य बुध कन्या राशि में प्रवेश कर चुके हैं, बृहस्पति शुक्र ऑलरेडी तुला में चल रहे हैं, चंद्रमा धनु राशि में, पूर्वाषाढ़ नक्षत्र सुबह साढ़े सात तक, उसके बाद नहीं, पूर्वाषाढ़ है सुबह दस चौंतीस तक, टेन थर्टी फोर तक, उसके बाद उत्तराषाढ़ नक्षत्र। शोभन योग रहेगा। दिनांक 19 सितंबर को पैदा हुए लोगों की शिक्षा आदि का स्तर क्या रहता है, शिक्षा में कितनी उन्नति प्राप्त करेंगे, फिर व्यापार में, फिर प्राइवेट नौकरी में या सरकारी नौकरी में, मैरिड लाइफ कैसी चलेगी, किसी से दिल दे बैठे हैं, किसी का दिल ले लिए हैं, तो ऐसी स्थिति में भी मोहब्बत वाली लाइफ कैसी रहेगी, स्वास्थ्य आपका कैसा रहेगा, सारी जानकारियाँ एक मंच पर एक साथ एक ही बार में। तो आइए सबसे पहले बता देते हैं शिक्षा का स्तर। अगर आप 19 सितंबर को पैदा हुए हैं तो इस साल अब शिक्षा आपकी बहुत अच्छी होने वाली है। शिक्षा में जो भी आपकी रुकावटें थी वो आप अपने आप से दूर कर लेंगे। एक अलग तरह के ऊंचाई पर आप अपनी शिक्षा को लेकर के जाएंगे। नवंबर दिसंबर महीने में तो कुछ विशेष आप अर्जित करेंगे, रुकावटों से आप बच सकेंगे। स्वास्थ्य की वजह से शिक्षा आपका दिसंबर मिड से प्रभावित हो सकता है, हेल्थ इशू अचानक से आ जाएगा। अगर देखा जाए तो मिला जुला करके शिक्षा का स्तर ठीक ठाक लेकर जाएंगे। थोड़ा सा मानसिक वेदना तो मिलेगा चंद्रमा और शनि की युति के कारण, लेकिन उस मानसिक वेदना से भी बचने में आपके अपने सहायक होंगे। जैसे हम कब से आपके अपने।
व्यापार ले लीजिए निर्णय अक्टूबर में बड़ा करने का, कर भी लेंगे। कहीं से कोई रुकावट आपको परेशान नहीं कर पाएगी। धनदायक स्थिति अपने आप बनेगी। प्रसिद्धियों के साथ कदम बढ़ाएंगे। अगर आप 19 सितंबर को पैदा हुए हैं, व्यापार विदेश से कर रहे हैं, तो उसमें भी आपके फैसले फेवरेबल रहेंगे। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय बेहद अनुकूल रहेगा, बेहद अनुकूल रहेगा। प्राइवेट सेक्टर की नौकरी अगर आप कर रहे हैं तो नवंबर दिसंबर में प्रमोशन की गुंजाइश है। जनवरी फरवरी में आप कहीं स्थानांतरण ले सकते हैं। मार्च अप्रैल में नई नौकरी का प्रयास कर सकते हैं। नई नौकरी का प्रयास 19 नवंबर के बाद भी कर सकते हैं, देव उठनी एकादशी के साथ। अब बात कर लेते हैं सरकारी नौकरी। सरकारी नौकरी वालों के लिए जो 19 सितंबर को पैदा हुए हैं, सूर्य की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, फिलहाल पीड़ित अवस्था में है, लेकिन अपने से द्वितीय में आने के कारण विशेष लाभ का अवसर तो खोल ही देगा। तो आपके लिए एक विशेष अवसर के रूप में सूर्य की उपस्थिति ये मजबूती ले आ रही है, इसको आप लोग जितना हो सके कैश कर सकते हैं। मैरिड लाइफ, मैरिड लाइफ में उठापटक बहुत होने वाला है, आगाह कर दे रहा हूं। एक दूसरे पर विश्वास की कमी आपके रिश्ते को खोखला करने जा रही है, खोखला करती जा रही है। तो जितना हो सके एक दूसरे पर भरोसा कायम रखिएगा, और यही मेन है, इसी को मैं विशेष रूप से कहूँगा, क्योंकि परिस्थितियाँ पक्ष में तो है नहीं, तो ये स्थिति ज़्यादा गड़बड़ हो जाए उससे पहले निर्णय ले लीजिएगा। दिसंबर से लेकर के मार्च के बीच में पति पत्नी एक दूसरे से अलग तक हो सकते हैं, अगर 3 से 4 वर्ष ही हुए हैं आपकी शादी को। ऐसी स्थिति में हम पहले ही आपको बता देते हैं कि आप बिना विलंब किए 19 नवंबर के महायज्ञ में आ जाइएगा। मैरिड लाइफ हमारे जीवन का एक बहुत विशेष और बड़ा अंग है। मैं हर दिन के करोड़ों की कमाई भी मिट्टी समझता हूं अगर आप दाम्पत्य जीवन नहीं संभाल पा रहे।
ये ठीक नहीं है। तो 19 नवंबर को मैरिड लाइफ को शुभ बनाने के लिए आप पति पत्नी साथ आएँ या अकेले आएँ और हमारे इस दिव्य यज्ञ का हिस्सा बने, जिससे दाम्पत्य जीवन की शुभता का कुछ तो हद तक हम लोग फ़ायदा ले सकें और उसको शुभ बना सकें। Love life, Love life की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, इसमें दिक्कत नहीं है। यहाँ पर चंद्रमा शनि का फेवर मिल जाएगा, तो इस क्षेत्र में आपको विशेष लाभ अगर आपको प्राप्त करना है दाम्पत्य जीवन और प्रेम जीवन में, तो हमारा विशेष यज्ञ आपका इंतजार कर रहा है। स्वास्थ्य की दृष्टि से देखा जाए तो बहुत अच्छा समय तो नहीं कहा जाएगा। पेट की दिक्कत आपको बहुत ज़्यादा परेशान करने जा रही है, पेट में बहुत ज़्यादा उबड़ खाबड़ स्थिति आ जाएगी, इससे आप पूरे साल त्रस्त रहने वाले हैं। कुछ शुगर वगैरह की भी समस्या आपको परेशान कर सकती है, उस पर भी आपको विशेष ध्यान देना होगा। और जनवरी से लेकर के अप्रैल के बीच में दुर्घटना और चोट चपेट की संभावनाओं से इनकार नहीं किया जा रहा है, तो वाहन चलाते समय बहुत ध्यान दीजिएगा। एक पीपल का पौधा मंदिर में लगाकर रोज उसके नीचे एक दिया जलाइएगा। ये अपने घर में भी आप लगा सकते हैं, अगर मान लीजिए घर के आसपास मंदिर नहीं है तो गमले में लगा सकते हैं। जो विदेशों में रहते हैं उन लोगों के लिए किसी भी पौधे की तरफ आप बढ़ सकते हैं। शुभ पौधा लगाइएगा और उसके नीचे एक दिया जलाइएगा। अगर आज आपकी शादी की सालगिरह है तो ऐसे में दो लोगों को खाना खिलाकर तीन नीम के पौधे कहीं रोप दें, बस। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आपके इस प्यार के लिए। तो 19 नवंबर को हम आप सबको बुला रहे हैं अपने दिव्य अनुष्ठान में, जो तुलसी विवाह के दिन देवउठनी एकादशी के दिन किया जाएगा। क्या है वो सब, उसकी एक झलक देखिए और हमें अनुमति दीजिएगा। नमस्कार, श्री राधे। नमस्कार। माता पिता का दर्द एक ऐसा दर्द जो उनके बच्चे के अविवाहित होने पर या शादी योग्य होने पर भी शादी ना होने पर होता है। इस दर्द को आपका एस्ट्रो फ्रेंड दिल से महसूस करता है, तभी तो आप सबके लिए एक ऐसा मुहूर्त चुन करके लाया है जब आपके जीवन में प्रारब्ध के आधार पर प्राप्त अविवाहित योग को भी भंग किया जा सकता है। जानते हैं क्या है मुहूर्त? 19 नवंबर 2018, दिन सोमवार, तुलसी विवाह का दिन। आप सबका स्वागत करते हैं ऐसे सभी लोग, लड़के और लड़कियां जो विवाह के योग्य हो चुके हैं, सक्षम हैं और फिर भी शादी नहीं हो रही है। देर ना करिएगा, तुरंत कॉल करिए जो नंबर्स आपके सामने चल रहे हैं और अपना अपना रजिस्ट्रेशन करवाइए। धन्यवाद।
जय श्री राधे। AstroFriend Santosh Santoshi ji के द्वारा जन कल्याण और प्राणियों के खुशहाल जीवन के लिए एक महायज्ञ का आयोजन किया जा रहा है। इस महायज्ञ में हर एक हवन कुंड पर एक ब्राह्मण द्वारा आपकी कुंडली के ग्रहों के अनुसार मंत्र जाप और आहुति की व्यवस्था होगी। हमारा उद्देश्य जन कल्याण के साथ साथ राष्ट्र निर्माण और कल्याण भी है, जिसके लिए अलग से कुंड और ब्राह्मण निर्धारित किए जाएंगे जो संतोषी जी के मार्गदर्शन में मंत्र जाप करेंगे। इस आयोजन का हिस्सा बनने के लिए आप हमारे दिए गए नंबर्स पर कॉल और व्हाट्सएप के द्वारा पूरी जानकारी ले सकते हैं और अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। हमारे नंबर्स हैं nine five six zero four four seven zero zero zero, nine nine one zero two nine one eight five zero, nine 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 zero two four zero nine nine. Delhi और एनसीआर में रहने वालों के लिए खुशखबरी, आप अपना रजिस्ट्रेशन हमारे कार्यालय पर आकर भी करा सकते हैं। हमारा पता है B thirty five G M one, Shalimar garden extension two, Sahibabad, Ghaziabad, Uttar Pradesh. यज्ञ के लिए रजिस्ट्रेशन पहले आओ पहले पाओ के आधार पर होगा।
के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।